तो नानी की फिल्म दसरा ने बॉक्स ऑफिस पर गर्दा उड़ाकर रख दिया है। फिल्म ने पहले दिन की कमाई के मामले में अजय देवगन की भोला को पछाड़ दिया है। भारतीय बॉक्स ऑफिस के लिए 30 मार्च बेहद खास रहा है। जहां एक तरफ अभिनेता अजय देवगन की फिल्म भोला सिनेमाघरों में रिलीज हुई है, वहीं दूसरी तरफ साउथ फिल्म दसरा भी रिलीज हुई है। इस तेलुगु फिल्म में टॉलीवुड स्टार नानी मुख्य भूमिका में है। फिल्म ने भोला से काफी ज्यादा कमाई की है। फिल्म दसरा ने अपने पहले ही दिन दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 21 करोड़ रुपए का बिजनेस किया है। नानी की इस फिल्म को तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी भाषा में रिलीज किया गया है। फिल्म ने सबसे ज्यादा कमाई तेलुगु भाषा में की है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म दसरा के सबसे ज्यादा शो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्यों में चल रहे हैं। यहाँ के कई सिनेमाघरों में पहला शो सुबह पांच बजे से ही शुरू किया जा रहा है। Bureau report, जी।